Welcome to STEP-UP IAS। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelims Smasher Series में। आज हम Art and Culture का नौवां लेक्चर कंटिन्यू करेंगे। लेक्चर कोड है PSS AC9। Simple है, prelim smasher series art and culture 9। आइए आगे बढ़ते हैं और क्लासिफिकेशन देखते हैं। हमने पूरे सब्जेक्ट को इंडियन आर्ट और इंडियन कल्चर दो हिस्सों में डिवाइड किया था। इंडियन आर्ट को हमने फर्दर दो हिस्सों में क्लासीफाई किया, परफॉर्मिंग आर्ट जिसे हम पूरा कवर कर चुके हैं, and visual art. Visual art में इंडियन आर्किटेक्चर और इंडियन स्कल्पचर, इन दोनों को हम कंबाइंड करके पीरियड वाइज डिस्कस कर रहे हैं। पीरियड्स का क्लासिफिकेशन जो है उसे हम देखते हैं। हमने पूरे आर्किटेक्चर को तीन पीरियड्स में क्लासीफाई किया, ancient India, medieval India and modern India. ठीक है, एंशिएंट इंडिया को हमने पांच हिस्सों में क्लासीफाई किया था, जिसमें हड़प्पन आर्ट हम कवर कर चुके हैं। मॉडर्न आर्ट अभी कंटिन्यूड है। मॉडर्न आर्ट में जो कोर्ट आर्ट था उसे हमने कवर कर लिया था लास्ट लेक्चर में। आज के इस लेक्चर में हम पॉपुलर आर्ट के बारे में चर्चा करेंगे। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर ये इंस्टीट्यूशनल इंफॉर्मेशन है। आप हमें पर्सनल गाइडेंस के प्रोग्राम के लिए भी अप्रोच कर सकते हैं, जहां पर आप एक एक्सपीरियंस कोच के सुपरविजन में अपनी तैयारी करते हैं। प्रॉपर गाइडेंस आपको किया जाता है उस कोच के द्वारा, इंटेंस राइटिंग प्रैक्टिस करवाई जाती है, जिसमें क्वालिटी इनहेंसमेंट के लिए आप अपने आंसर्स को अपने रूम से लिखते हैं, जबकि स्पीड मैनेजमेंट के लिए आप स्पीड टेस्ट देते हैं ऑन स्क्रीन टाइमर के साथ अपने कोच के सामने बैठ के। टाइम मैनेजमेंट के लिए एक डायरी का सहारा लिया जाता है जिसे आपको डेली फिल करना होता है। प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज आपके इस प्रोग्राम का हिस्सा होती है। इसके अलावा कुछ और भी टेस्ट होते हैं, like oral test, group test और इंस्टेंट टेस्ट, जिसे आपको देना होता है और वो आपके इस प्रोग्राम को बहुत ही सिग्निफिकेंट बना देते हैं। देखिए, ये कोर्स डायरी है जिस पर आपको काम करना है, and this is time management diary जिसको आपको रेगुलरली फिल करना होगा और कोच इसे डेली बेसिस पे इंस्पेक्ट करते हैं। फर्दर डिटेल्स के लिए आप इन नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अब आइए देखिए, मैंने आपको इवोल्यूशन बताया था कि किस तरीके से हड़प्पन सिविलाइजेशन के अंत के बाद हम मौर्यन एम्पायर तक पहुंचे, जिसके आर्किटेक्चर और स्कल्पचर के बारे में हम लोग स्टडी कर रहे हैं। देखिए, मौर्यन एम्पायर सॉरी जो हड़प्पन सिविलाइजेशन थी उसका अंत कैसे हुआ इसके बारे में तो किसी को कुछ खास पता नहीं है, लेकिन उसके बाद मध्य एशिया से जो आर्यंस थे वो नदर्न इंडिया में अपने कदम रखते हैं और उसी के साथ ही वैदिक पीरियड की शुरुआत होती है। वैदिक पीरियड कुछ समय तक चलती है। वैदिक पीरियड एक बहुत ही अच्छा पीरियड था जहां पर समाज में असमानता नहीं थी, महिलाओं की स्थिति अच्छी थी, सब कुछ बढ़िया चल रहा था। उसके बाद एक महत्वपूर्ण घटना घटित होती है 1000 बीसी में, that is लोहे की खोज। लोहे की खोज की जाती है। इसके बाद एग्रीकल्चर सरप्लस में आता है, जो राजा था उसको ज्यादा टैक्स मिलना शुरू होता है। महाजनपदों का निर्माण होता है, 16 महाजनपद अस्तित्व में आते हैं, जिसमें आपस में राइवलरी शुरू होती है और अंत में 4 महत्वपूर्ण महाजनपद बच जाते हैं, जैसे कि वत्स, अवंती, कोसल और मगध। इन चारों में मगध को काफी एज था, ज्योग्राफिकल लोकेशन अच्छी थी, बारिश ज्यादा थी, रिसोर्सेज ज्यादा थे। इस वजह से मगध ने बाकी तीनों जो महाजनपद थे उनको डोमिनेट कर दिया, उनको अपने कब्जे में ले लिया और महान मगध साम्राज्य की स्थापना हुई। देखिए, शुरुआत में बिंबिसार ने इस काम को शुरू किया था जब उन्होंने हमला किया था अंग राज्य पे, अंग महाजनपद पे, उसे अपने कब्जे में ले लिया था। उसके बाद चार वंशों ने मगध महाजनपद पर अपना शासन जमाया और अंत में चंद्रगुप्त मौर्य ने घनानंद को, जो कि नंद वंश का नौवां शासक था, उसको हराकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना की, जिसके आर्किटेक्चर और स्कल्पचर के बारे में हम लोग स्टडी कर रहे हैं। अब देखिए, मगध साम्राज्य में या फिर मौर्य एम्पायर का जो आर्किटेक्चर या फिर स्कल्पचर था उसमें रिलीजन का भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस था। रिलीजन काफी इंपॉर्टेंट था उस समय। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया कि जो वैदिक पीरियड था वहां समाज में असमानता नहीं थी, महिलाओं की स्थिति अच्छी थी, सब कुछ बढ़िया चल रहा था। लेकिन जब लेटर वैदिक पीरियड आता है तो समाज चार हिस्सों में बट जाता है, कास्ट सिस्टम इमर्ज होके आता है, महिलाओं की स्थिति खराब हो जाती है और उस कंडीशन में होता यह है कि जो समाज का एक तबका था, शूद्र का या फिर वैश्य का, वो अपने आप को समाज से अलग महसूस करने लगे थे। ब्राह्मणिज्म जो था, जो ब्राह्मण सेक्ट था, वो अपने आप को समाज के उच्च स्तर पर रख लेता है। उसके बाद क्षत्रिय आते हैं, फिर वैश्य आते हैं और शूद्र आते हैं। उसके बाद देखिए, कुछ समय तक तो जो क्षत्रिय थे वो अपने आप को अलाइन करके रखते हैं ब्राह्मण्स के साथ, because वो उनके नॉलेज का बेनिफिट उठाते हैं अपने साम्राज्य विस्तार में या फिर अपने राज्य को चलाने में, जो कि क्षत्रिय उस समय रूल किया करते थे। लेकिन उसके बाद देखिए 600 BC के दौरान कुछ अल्टरनेटिव्स इमर्ज होते हैं, जैसे कि बुद्धिज्म और जैनिज्म। कुछ और भी सेक्ट्स आए थे जिनके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे, like Charvaka and Ajivaka sect. तो देखिए, बुद्धिज्म और जैनिज्म, इन्होंने समानता की बात की। पहली बार कोई ऐसा धर्म उभर के आ रहा था जो कि समानता की बात कर रहा था, क्योंकि ब्राह्मणिज्म में चार सेक्ट डिवाइड हो चुके थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र और वैश्य। जब समानता की बात की गई इन धर्मों के द्वारा तो लोग इन धर्मों की तरफ आकृष्ट हुए, इन धर्मों को पैट्रोनेज दिया गया कुछ मौर्यन एम्परर्स के द्वारा भी। मौर्यन एम्परर्स जैसे कि चंद्रगुप्त मौर्य ने जैनिज्म को पैट्रोनेज दिया, जबकि उनके बेटे अजातशत्रु ने आजीवक जो सेक्ट था उसको काफी अच्छा पैट्रोनेज दिया। उसके बाद अशोका ने कलिंग वॉर के बाद बुद्धिज्म को अपना लिया। आखिर इन राजाओं के द्वारा इन धर्मों को पैट्रोनेज क्यों दिया गया? इसका एक कारण था, क्योंकि ये जो राजा थे ये भी कहीं ना कहीं सोसाइटी में जो ब्राह्मण्स की सुप्रीमेसी थी उससे अपने आप को थ्रेट फील करते थे और उन्हें एक ऐसा रिलीजन, एक ऐसा सेक्ट चाहिए था जो कि उनकी इन्फ्लुएंस को उनके पूरे साम्राज्य में बना के रखे। मौर्यन एम्पायर बहुत बड़ा एम्पायर था और पूरे एम्पायर पर कब्जा बनाने के लिए, स्थायित्व बनाए रखने के लिए धर्म की आवश्यकता तो पड़ती ही पड़ती। इस लिहाज से धर्म का काफी ज्यादा महत्व था। उसी पे आधारित होकर केव्स का निर्माण किया गया। जो स्कल्पचर्स थे वो भी उसी पर बेस्ड इमर्ज होकर हमारे सामने आए, तो उनके बारे में हम यहाँ डिस्कस करेंगे। देखिए, मौर्यन आर्ट को हमने दो हिस्सों में क्लासिफाई किया था, कोर्ट आर्ट और पॉपुलर आर्ट। कोर्ट आर्ट में हमने तीन चीजों को डिस्कस किया, places, pillars and stupas. Last lecture में इनको कवर कर लिया था। आज के इस लेक्चर में हम केव्स, पॉटरी और स्कल्पचर के बारे में बात करेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं, केव्स की बात करते हैं। देखिए, जो रॉक कट केव्स थी ये काफी आर्टिस्टिक अचीवमेंट थी अशोका के रेन में, क्योंकि देखिए एक्चुअली में जो रॉक कट आर्किटेक्चर था उसकी शुरुआत ही मौर्यन एम्पायर से शुरू होती है। इसके पहले पहाड़ों को काटकर या फिर पत्थरों को काटकर कुछ बनाया नहीं जाता था। पहाड़ बहुत बड़े स्ट्रक्चर थे, लेकिन मौर्यन एम्पायर के समय में स्पेशली अशोका के पीरियड में कुछ चट्टानों को, पहाड़ों को काटकर गुफाओं का निर्माण किया गया। ये गुफाएं बनाई गई थी कई सारे धर्मों के लिए, जैसे कि आजीवक सेक्ट के लिए, बुद्धिज्म के लिए या फिर जैनिज्म के लिए। ठीक है, फीचर्स क्या थे इन केव्स के? बहुत ही आर्टिस्टिक गेटवे बनाया जाता था, बहुत ही सुंदर खूबसूरत गेट बनाया जाता था इन केव्स का। इसके अलावा जो इन केव्स के अंदर पॉलिशिंग थी वो बहुत बेहतरीन होती थी। मतलब अभी 2600 सालों बाद भी अगर आप उन केव्स को विजिट करें तो आप पाएंगे कि उनकी चमक आज भी बरकरार है। तो जो केमिकल कंपाउंड्स जो चमक के लिए इस्तेमाल किया जाता था वो बहुत ही डेवलप्ड था, आप यूं कह सकते हैं। देखिए, नागार्जुन और बराबर ये दो हिल्स हैं, दो पहाड़ियां हैं जो कुछ दूरी पर स्थित हैं। इनमें केव्स को काटकर बनाया गया। 7 केव्स इन दोनों पहाड़ियों को काटकर बनाई गई, जिसमें से नागार्जुन पहाड़ी में 3 केव्स जबकि बराबर पहाड़ी में 4 केव्स को काटा गया। 4 केव्स और 3 केव्स, इन सातों को मिलाकर आप सेवन सिस्टर्स भी कह सकते हैं, जो कि मौर्यन एम्पायर्स में इन 7 केव्स को बनाया गया। इसमें जो 4 केव्स थी वो बराबर केव्स के ग्रुप में आती थी, जिनको अशोका के द्वारा बनाया गया था, बाद में उन्हें आजीवक्स को दे दिया गया। और जो 3 केव्स थी जो कि नागार्जुनी पहाड़ियों में काटकर बनाई गई, इनको अशोक के पौत्र ग्रैंडसन दशरथ ने बनाई थी। ठीक है, तो ये केव्स के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन थी। देखिए, जो केव्स थी ये बुद्धिस्ट मॉन्क के लिए शुरू में रहने के लिए बनाई गई थी, बाद में इन्हें आजीवक्स को भी दिया गया। 3rd century BC के दौरान अशोक और दशरथ जो उनके पौत्र थे, इन दोनों लोगों के द्वारा बनाया गया। क्योंकि दशरथ उनके पौत्र थे तो दोनों केव्स के बीच में जो डिफरेंस मिलेगा आपको वो महज 40-50 साल का मिलेगा, ज्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा। जो मोंक्स थे आजीवक सेक्ट के बाद में इनको भी इन केव्स को दे दिया गया था रिसाइड करने के लिए, रहने के लिए। जो नागार्जुनी केव है उसको नागार्जुन, जो एक बुद्धिस्ट मॉन्क थे जिन्होंने महायान ट्रेडिशन जो था बुद्धिज्म का उसके अंदर मध्यमक स्कूल की स्थापना करी थी, ये उसके जो फाउंडर थे नागार्जुना, उन्हीं के नाम पे इन केव्स का नाम रखा गया था। जो डोरवे था वो बहुत ही अच्छा बनाया जाता था, उसका जो मुहाना होता था वो 220 डिग्री पर साउथ वेस्ट की तरफ रखा जाता था। कारण आप ये मान सकते हैं क्योंकि उसी डायरेक्शन में बोध गया स्थित है। बोध गया बहुत ही पवित्र स्थान है बुद्धिज्म के लिए। ठीक है, ये जो केव्स बनाई जाती थी, मौर्यन केव्स का जो इस्तेमाल होता था वो विहार के तौर पे होता था। विहार रेसिडेंशियल प्लेसेस होते थे जहां पर बुद्धिस्ट मॉन्क रहा करते थे। बाद में अगर आप लेटर मौर्यन पीरियड की बात करें तो उसमें, या पोस्ट मौर्यन पीरियड की बात करें तो उसमें ये जो केव्स थी इनको चैत्या के फॉर्म में भी इस्तेमाल किया जाता था, मतलब यहाँ पूजा पाठ भी किया जाता था। तो उस समय, हालांकि अभी हम मौर्यन पीरियड की बात कर रहे हैं, तो वहां पर इनको विहार के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। सेवन सिस्टर्स की भी हम बात कर रहे हैं, बराबर केव्स और नागार्जुनी केव्स। बराबर केव्स बराबर की पहाड़ियों में बनाई गई, नागार्जुनी केव्स नागार्जुनी पहाड़ियों में बनाई गई। केव्स, ये जो बराबर केव्स कही जा रही हैं ये एक अम्ब्रेला टर्म है, अम्ब्रेला शब्द आप इसे कह सकते हैं। इसमें 4 केव्स हैं। ठीक है, जो बराबर केव्स हैं ये ओल्डेस्ट एग्जाम्पल्स हैं मौर्यन रॉक कट आर्किटेक्चर के। ठीक है, यहां पर देखिए ये जो बराबर केव्स हैं ये बराबर हिल्स में लोकेटेड हैं, जो कि बिहार के जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट में स्थित हैं। यहाँ पर 4 केव्स हमें मिलती हैं जो कि अशोका के समय में 273 से 232 बीसी के समय में बनाई गई थी। आजीवक सेक्ट को इन्हें बाद में दे दिया गया था। 4 केव्स के नाम कुछ यूं हैं: Vishwa Jhopdi, Karna Chaupal, Sudama cave and Lomas Rishi cave. Point to be noted, I repeat, Vishwa Jhopdi, Karna Chaupal, Sudama cave and Lomas Rishi cave. Nagarjuni caves की बात करें तो ये गया से 35 किलोमीटर दूर हैं। काफी अच्छी केव्स ये भी हैं। इसमें 3 केव्स हैं, गोपी जिसे आप गोपी का गुफा भी कह सकते हैं, वह्यका, ठीक है, इसके अलावा विदेथिका गुफा या कुफा या गुफा आप कुछ भी कह सकते हैं, प्रोनाउंसिएशन अलग अलग होता है। एक्चुअली में सारी जो थी वो केव्स ही थी, गुफा ही आप कह सकते हैं। I repeat, Nagarjuni caves के जो नाम थे गोपी, वह्यक एंड वड़िथिका, ठीक है, तो ये 3 नाम थे। अच्छा, तो यही होगा कि इन सातों केव्स के नाम आपको याद रहें। बराबर केव्स में कौन सी 4 केव्स आती हैं, नागार्जुनी केव्स में कौन सी 3 केव्स आती हैं। अब याद कैसे रहेगा, एक कोड आपको बताता हूं जिससे हो सकता है आपको याद रहे। शुरुआत में याद हो जाता है तो बाद में आपको इन कोड्स की आवश्यकता पड़ती नहीं है, आपको यूं भी याद रह जाता है। ठीक है, जैसे कि आप इन चारों केव्स को याद कर सकते हैं। बीकासूल, बीकासूल एक टैबलेट होती है जिसका इस्तेमाल आप लोगों के द्वारा किया जाता है कई बार। बी से विश्व झोपड़ी, का से कर्ण चौपाल, सु से सुदामा केव और ल से लोमस ऋषि। याद रह जाएगा ना, बहुत आसान सा कोड है। बीकासूल तो आपका नाम, आपको जो नाम है वो वैसे भी नहीं भूलेगा। तो विश्व झोपड़ी, कर्ण चौपाल, सुदामा केव और लोमस ऋषि, इन नामों को आप अभी याद कर लीजिए क्योंकि बाद में रिवीजन करेंगे। ऐसे अगर आप टालेंगे तो बहुत सारी चीजें इकट्ठा हो जाएंगी और फिर आप याद नहीं कर पाएंगे। तो अभी के अभी इन चारों केव्स के नाम याद रख लीजिए कि बराबर केव्स में ये 4 केव्स आती हैं, Vishwa Jhopdi, Karna Chaupal, Sudama cave and Lomas Rishi cave. Nagarjuni cave में जो 3 केव्स आती हैं उनका नाम आप कैसे याद रखेंगे? गोपी, वह्यक एंड वड़िथिका। अगर आप लोगों ने एक सीरियल देखा हो जो कि कई सारे टेलीविजन चैनल्स पे आता है, साथ निभाना साथिया, हो सकता है बॉयज ने ना देखा हो, गर्ल्स ने तो जरूर देखा होगा और यहां पर उनको इंसेंटिव मिलेगा। तो उसमें एक कैरेक्टर है गोपी, गोपी बहू अक्सर बोला जाता है उसमें, तो वो बड़ी बहू है उस सीरियल में। तो आप कह सकते हैं कि गोपी बहू बड़ी है। गोपी, गोपी जो गुफा है वो हो गई, बहू से वह्यक और बड़ी से है वड़थिका गुफा। तो बॉयज हो सकता है इस सीरियल को ना देखते हो, बहुत सारे लोगों ने कितने घंटे का अपना समय जो है इस सीरियल को देखने में बर्बाद किया होगा। How terrific it is, specially when you are UPSC aspirant. जो बॉयज हैं वो T20 देखने में अपना समय खपा देते हैं। हालांकि ठीक है, अगर गर्ल्स ने इस सीरियल को अच्छे से देखा है तो यहाँ पर उनको इंसेंटिव मिलेगा कि आप गोपी बहू बड़ी हैं उस नाम से इन तीनों गुफाओं के नाम को याद रख सकते हैं। ठीक है, अब आइए बराबर केव्स की बात करते हैं। देखिए, जो नागार्जुनी केव्स हैं उनकी डिटेल्स को जानना जरूरी नहीं है। वैसे तो बराबर केव्स में जो केव्स आती हैं उनकी डिटेल्स को भी बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं कह सकते, स्टिल आप जान लीजिए कि जो लोमस ऋषि केव्स हैं ये बराबर केव्स की बहुत ही पॉपुलर केव्स हैं। इनका एक बहुत ही स्पेसिफिक फीचर है, that is जो इनका एंट्रेंस गेट है लोमस ऋषि केव का, ये काफी डेकोरेटिव है और आर्क स्ट्रक्चर में है। आर्क का मतलब क्या होता है? मतलब यूं जो घुमावदार गेट होते हैं आप इन्हें आर्क कह सकते हैं। काफी अच्छा डेकोरेशन आप इनके गेटवे पे देख सकते हैं, जालीदार डेकोरेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। कुछ हाथियों का झुंड भी यहाँ पर बना हुआ मिलेगा। हालांकि यहाँ इमेज में क्लियर तो नहीं हो रहा है, बट मैं आपको यूं ही बता दे रहा हूँ। तो ये कुछ स्पेसिफिक फीचर्स हैं लोमस ऋषि केव के बारे में। आप इसे चैत्य आर्क भी बोल सकते हैं। सुदामा केव की बात करें तो सुदामा केव का एक स्पेसिफिक फीचर है कि यहाँ पर जो हमें आर्क देखने को मिलता है वो बो शेप्ड है, मतलब काफी थोड़ा सा लंबा आर्क है। यहाँ इमेज में आप देखिए ये वैसे तो ये सुदामा केव के अंदर का स्ट्रक्चर है, फिर भी आप इसका जो आर्क है ये इसके कंपैरिजन में आपको थोड़ा ज्यादा चौड़ा दिख रहा होगा, मतलब ये बो शेप्ड में है, धनुष के आकार में है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फीचर है। इसके अलावा देखिए अगर आप बात करते हैं तीसरे नंबर की केव की, that is कर्ण चौपार, तो सिंगल रेक्टेंगुलर रूम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। जो सरफेस मिलेगा वो काफी पॉलिश्ड मिलेगा। पॉलिश्ड मतलब आप देखिए जो चमक है इन केव्स के अंदर की वो आज भी बरकरार है। ये बहुत ही स्पेसिफिक फीचर है कि किस तरीके से इस चमक को बनाया गया रहा होगा। काफी अच्छी नॉलेज रही होगी उन आर्टिशियंस को जिन्होंने इन केव्स को बनाया होगा। ठीक है, बार बार स्लाइड्स मेरी आगे चली जा रही है। ठीक है, आगे हम बढ़ेंगे। विश्व झोपड़ी की बात करते हैं तो 2 रेक्टेंगुलर केव्स हमें वहां देखने को मिलती हैं। अभी जो हमारी slides again and again popular art में पॉटरी पर जा रही थी, तो आइए उसको ही डिस्कस कर लेते हैं। देखिए यहां पर आप जो इमेज में पॉटरी देख रहे हैं that is northern black polished ware. ठीक है, जो मौर्यन टाइम पर हमें पॉटरी मिलती है हम उसे नदर्न ब्लैक पॉलिश्ड वियर मतलब NBPW कह सकते हैं। जो हड़प्पन पीरियड में हमें पॉटरी वगैरह मिली थी हम उसे रेड एंड ब्लैक वेयर कह सकते हैं, RBW कह सकते हैं। सिंपल सी बात है, मैंने उस समय भी आपको बताया था कि रेड एंड ब्लैक वेयर क्यों कहते हैं, तो इतना कॉम्प्लेक्स बात नहीं है उसमें। लाल और काले रंग का इस्तेमाल किया जाता था, that's why इन्हें रेड एंड ब्लैक वेयर कहते थे। नदर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर इसलिए बोलते थे, ब्लैक ये बिल्कुल होता था, बहुत अच्छी चमक होती थी पॉटरी में, पॉलिश्ड होते थे, ब्लैक पॉलिश्ड होते थे, नदन एरिया में पाए जाते थे इंडिया के, मगध एम्पायर वहीं स्प्रेड था, तो नदन ब्लैक पॉलिश वेयर कह देते थे। बहुत महत्वपूर्ण बात तो ये नहीं लगती है, बट आपको याद होना चाहिए, ठीक है। वो कई बार मिलान करने को दे देते हैं कि कौन सी पॉटरी को क्या बोलते थे। देखिए मौर्यन एम्पायर के समय में जो पॉटरी थी वो अपने क्लाइमेक्स पे थी। Pottery and pillar, point to be noted, pottery और पिलर ये मौर्यन एम्पायर में अपने क्लाइमेक्स पे थे। जबकि अगर आप ये केव्स वगैरह की बात करें तो इनका जो क्लाइमेक्स था वो हमें गुप्ता पीरियड में देखने को मिलेगा। कुछ सिल्वर पॉटरी भी हमें उस समय देखने को मिलती है। सिल्वर पॉटरी जो थी वो एग्जैक्टली लग्जरियस वेयर हुआ करते थे, जो धनी लोग थे वो उनका इस्तेमाल करते थे, ठीक है। अब आइए बात करते हैं पॉपुलर आर्ट में स्कल्पचर्स की। जो स्कल्पचर्स थे, जो मूर्तियां थी, वो बेसिकली डेकोरेशन के लिए बनाए जाते थे। डेकोरेशन मतलब उनको बना के स्तूपाज में लगा दिया जाता था, जो तोरण गेट थे उसमें इनको डेकोरेट कर दिया जाता था, या फिर मेधी में इसको स्टैब्लिश कर दिया जाता था। ये रिलीजियस एक्सप्रेशन दिखाते थे उन स्ट्रक्चर्स के। दो बहुत ही फेमस स्कल्पचर्स हमें मिले हैं मौर्यन पीरियड के, that are Yaksha and Yakshini. ठीक है, इमेज में आप यक्षिनी को देख सकते हैं। देखिए ये जो ऑब्जेक्ट्स थे ये केवल एक रिलीजन के लिए इंपॉर्टेंट नहीं थे, बल्कि यक्ष और यक्षिनी की जो इमेज थी ये जैनिज्म, हिंदुइज्म और बुद्धिज्म तीनों के लिए ही महत्वपूर्ण थे। इसके अलावा यक्ष और यक्षिणी के बारे में जो हमें अर्लीएस्ट मेंशन मिलता है वो शिल्पाधिकारम में मिलता है, जो कि एक तमिल टेक्स्ट है। Now there is a question for you, Silappatikaram किसने लिखा था, जो कि एक तमिल टेक्स्ट है? इस सवाल का जवाब मुझे आपसे कमेंट बॉक्स में चाहिए। I repeat, Silappatikaram किसने लिखा था? इस सवाल का जवाब आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। ठीक है, यहां पर जो हमारा लेक्चर है वो समाप्त होता है। अगर आपको ये लेक्चर्स यूजफुल लगते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक करें इन वीडियोस को, शेयर करें ताकि और लोगों तक ये वीडियोस पहुंचे और हमें भी इंसेंटिव मिले ताकि हम और हार्डवर्क करके इन लेक्चर्स को बनाएं और ज़्यादा इन पर काम करें। Thanks for watching this discussion, thanks a lot.